आज की वीडियो हम लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज की वीडियो में हमको समझ में आने वाला है कि हमारे जो डिसीजन होते हैं वो डिसीजन क्या एक रिपोर्ट के ऊपर होते हैं, क्या वो डिसीजन हमारे इन्वेस्ट के ऊपर होते हैं, वो हमारी रिसर्च के ऊपर होते हैं। तो आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, वीडियो को पूरा देखना है। देखिए आज हुआ क्या है, सबसे पहले अगर हम बात करें तो यहाँ पे देखिए मैं कुछ बताने वाला हूँ आपको। आज देखिए, आज एक फिर से देखिए यहाँ पे हिंडनबर्ग आपको पता होगा, इसने एक रिपोर्ट निकाला था और एक अदानी ग्रुप के ऊपर देखिए हमको रिपोर्ट देखने वाला था। अब आज फिर से एक ट्वीट किया है और उस ट्वीट में देखिए यहाँ पे बोला गया something big coming soon in India, ठीक है, यानी भारत के अंदर कुछ बड़ा हो सकता है। क्या हो सकता है इंडिया में, क्या बड़ा हो सकता है, ठीक है, उसके बारे में बात करेंगे। और ऐसा देखिए पहले भी एक रिपोर्ट हमको देखने को मिला था, जिसमें अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे देखिए मैं आपको दिखाना चाहूँगा, जो रिपोर्ट हमको दिखाई दिया था वो आपको 24 जनवरी 2023 में, यानी जो हमें अमेरिका की जो शॉर्ट रिसर्च फर्म है उसने देखिए अदानी ग्रुप के ऊपर एक रिपोर्ट जारी किया था। और उसके बाद क्या हुआ था, अदानी के अगर आप देखोगे तो लगातार आपको शेयर गिरते हुए दिखाई दिए थे। और अगर हम बात करें तो 80 से 70%, 60% के समथिंग हमको पूरे शेयर इस जगह गिरते हुए दिखाई दिए थे। जिसमें देखिए अगर आप देखोगे तो यहाँ पे देखिए अदानी का जो स्टॉक था, यहाँ पे अगर हम बात करें तो इसमें अगर हम बात करें तो कितना परसेंट शेयर गिरा था, इस जगह देखिए रिपोर्ट आई थी। और रिपोर्ट आने के बाद अगर हम बात करें तो 70% के आसपास की हमको सेलिंग देखने वाली थी। अब ये एक पर्टिकुलर देखिए स्टॉक था, यानी एक ग्रुप था, उस ग्रुप के ऊपर देखिए यहाँ पे एक रिपोर्ट निकाली थी। लेकिन अब क्या हो सकता है, अब क्या कुछ ऐसा आ सकता है जो इंडिया के अंदर देखिए एक बड़ी सेलिंग ला सकता है, या फिर हम बात करें कि ये एक साजिश भी हो सकती है। क्यों हो सकती है, अब देखिए यहाँ पे दो तीन चीज़ें मैं आपको यहाँ पे समझाने की कोशिश करूँ कि अगर आप देखोगे तो अमेरिका में क्या चल रहा है, उनका डेटा कमज़ोर आया, डेटा कमज़ोर आने के बाद उधर के अगर आप देखोगे तो सभी इंडेक्स आपको गिरते हुए दिखाई दिए। ग्लोबल की क्या हालत थी कुछ समय पहले तक आपने देखा होगा, ठीक है, वहाँ पे पैसा सही से नहीं आया, इंडेक्स आपके गिरे। निकई की आपकी क्या हालत थी, निकई में आपको देखिए गिरता हुआ दिखाई दिया 12% के आसपास, ठीक है। अगर हम बात करें अफ्रीका में क्या चलता हुआ दिखाई दे रहा है, ईरान में क्या चलता हुआ दिखाई दे रहा है, ठीक है, तो यहाँ पे देखिए बड़ी बड़ी सेलिंग आ रही है। लेकिन उसके बाद भी चीज़ें क्या होती है कि अगर आपके अमेरिका में आपको 12% की गिरावट आ रही है, आपकी निकई में 11% की गिरावट आ रही है, तो इंडिया के बाज़ार क्यों 4% गिरे हैं, इसमें क्यों कम सेलिंग आ रही है। इंडिया के अंदर अगर आप FYERS की बात करते हैं तो यहाँ पे आप डेटा समझो, डेटा आपको क्या दिखाई दे रहा है कि अगर हम बात करें F I S continue selling करते हुए दिखाई दे रहे हैं। अगर हम एक तारीख की बात करें तो एक तारीख को देखिए यहाँ पे क्या हुआ था, बाइंग हुआ था, उसके बाद पूरा सेलिंग किया था। लेकिन डी आई एस क्यों बाइंग करते हुए दिखाई दिए हैं, डी आई एस के पास पैसा इतना कम आ रहा है, ठीक है। हमारा जो इंडिया मार्केट है, या अगर मैं निफ्टी की बात करूँ, निफ्टी आपका इतना कम क्यों गिर रहा है? जब भी गिरावट आती है पूरी आपकी बैंक के साइड चली जाती है। bank nifty की बात करें तो bank nifty भी अगर आप देखोगे तो यहाँ पे देखिए जो हमको अच्छी खासी बाइंग देखने को मिलता है तो छोटा मोटा करेक्शन देखने को मिलता है, यानी इतना बड़ा पैनिक क्यों नहीं हो रहा है, सबसे बड़ा रीज़न। अगर हम एफ आई एस की देखिए डेटा की बात करते हैं तो यहाँ पे आप समझो, अगर मैं देखिए यहाँ पे अब बड़े डेटा की बात करेंगे और खुल के बात करेंगे इस वीडियो के अंदर, ठीक है, एक एक चीज़ों के बारे में बात करेंगे। अगर हम बात करें तो देखिए यहाँ पे अगर आपको दिखाई देगा जनवरी, जनवरी में देखिए यहाँ पे 26,740 करोड़ की खरीदारी की डी आई एस ने, ठीक है। फिर फरवरी की बात करते हैं, फरवरी में 25,380 करोड़ की खरीदारी की थी। मार्च की अगर हम बात करते हैं तो मार्च में देखिए यहाँ पे आपको 55 करोड़ के समथिंग की देखिए खरीदारी की थी। फिर अप्रैल की अगर हम बात करते हैं तो 44,180 करोड़ की खरीदारी की थी। अगर मैं इस जगह देखिए मई की बात करता हूँ तो 55,733 करोड़ की इस जगह खरीदारी की थी। जून की अगर हम बात करते हैं तो 28,633 करोड़ के आसपास की देखिए इस जगह खरीदारी की थी। अगर मैं देखिए इस जगह जुलाई की बात करता हूँ तो जुलाई में देखिए यहाँ पे तेईस करोड़ चार सौ अस्सी करोड़ के आसपास की खरीदारी की थी। लेकिन अब डी आई एस के क्या हाल था, अगर आप देखो तो डी आई एस ने पूरी कोशिश की है। अगर आप जनवरी में बात करोगे तो यहाँ पे देखिए पैंतीस हज़ार करोड़ के आसपास की यहाँ पे सेलिंग की, लेकिन उसके बाद भी बाज़ार ऊपर है। अगर हम बात करें फरवरी में तो 15,960 करोड़ के आसपास की बिकवाली की, ठीक है, यहाँ पे भी बिकवाली की। उसके बाद एक छोटी खरीदारी जरूर की थी, लेकिन उसके बाद अप्रैल में भी पैंतीस हज़ार छः सौ नब्बे करोड़ के आसपास की बिकवाली की। उसके बाद मई में अगर हम बात करें तो यहाँ पे हमको देखने को मिलेगा चालीस हज़ार या बयालीस हज़ार करोड़ के आसपास की बिकवाली की। अब इतनी बिकवाली होने के बाद भी इंडिया का बाज़ार कहाँ पे टिका है, ऊपर की साइड टिका है, ठीक है, पहली चीज़। दूसरी चीज़ यहाँ पे जैसे कि मैंने आपको बताया कि अभी बोला क्या गया कि कुछ बड़ा हो सकता है। अब किस में बड़ा हो सकता है, ऐसा कुछ भी देखिए इस जगह नहीं बोला गया। और दूसरी चीज़ मैं आपको और इसमें थोड़ा डिटेल में आपको बताना चाहूँगा कि एक बार आप इसको देखिए कि हिंडनबर्ग करता क्या है, इसका कमाई का सोर्स क्या होता है। कोई समाज सेवा करने के लिए नहीं बैठा है, इस चीज़ को भी समझो, क्योंकि अगर हम रिसर्च करते हैं तो उसमें पैसा लगता है, पैसा लगता है तो पैसा कमाना भी है, कैसे कमाएंगे पैसा, तो एक पैसा कमाने का सोर्स भी हमको चाहिए। तो हिंडनबर्ग करता क्या है, हिंडनबर्ग शॉर्ट सेलिंग करता है। और ये शॉर्ट सेलिंग जो करना चालू हुआ था, यानी ये कंपनी जब ओपन हुआ था तो आपको 2017 के आसपास। अब विकीपीडिया क्या कहती है, विकीपीडिया अमेरिका का है, तो विकीपीडिया क्या कहती है इसके बारे में आप थोड़ा विकीपीडिया से ही समझिए।
विकिपीडिया के मुताबिक हिंडनबर्ग रिसर्च अमेरिकी वित्तीय शोध कंपनी है। रिसर्च फर्म का फोकस एक्टिविस्ट शॉर्ट सेलिंग पर है। ये 2017 में नाथन एंडरसन द्वारा स्थापित किया गया था। टू थ्री और यह न्यूयॉर्क शहर में स्थित है।
ठीक है, चीज़ें समझ में आई। अब इंडिया का जो बाज़ार है या इंडिया की जो इंडेक्स है वो ग्रोथ में, अगर ग्रोथ से हमको थोड़ा भी सेलिंग आता है तो वो नेचुरल चीज़ होती है, ठीक है। अब अभी हुआ क्या, देखिए अगर आप देखोगे तो इंडिया के जो गवर्नमेंट है, पहले क्या था गवर्नमेंट, पहले देखिए आपका गवर्नमेंट एक ऐसी गवर्नमेंट थी जो आपकी फुल मेजोरिटी के साथ थी, लेकिन अभी जो गवर्नमेंट है वो फुल मेजोरिटी के साथ नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए पहले क्या किया था हिंडनबर्ग ने, आपको मैं वो चीज़ें दिखाता हूँ और उसमें भी देखिए कितना सेलिंग आया था, ठीक है, वो भी अपन इस जगह बात करते हैं। तो यहाँ पे देखिए इनका जो रिपोर्ट आया था वो 24 तारीख को आया था, ठीक है। और ये बैक टू बैक आपको तीन कैंडल दिखाई दे रही है, बैक टू बैक। यहाँ पे देखिए 24 तारीख से जो इसमें सेलिंग आना चालू हुआ था वो यहाँ पे ऑलमोस्ट चार परसेंट के आसपास, ठीक है, चार परसेंट के आसपास की हमको सेलिंग देखने को मिली थी। अब ये सेलिंग क्यों देखने को मिली थी इसको भी आप समझिए कि यहाँ पे जो ऑलमोस्ट जब ये काम करता हुआ दिखाई दे रहा था ये आपका अट्ठारह हज़ार एक सौ पचास के समथिंग था, ठीक है। अट्ठारह हज़ार एक सौ पचास से इसने जो नीचे की साइड लो मारा था वो ऑलमोस्ट इस जगह सत्तर हज़ार चार सौ के समथिंग लो मारा था, ठीक है, जो कि आपका बनता है इस जगह छः सौ सत्तर पॉइंट से लेके आपका इस जगह देखिए छः सौ नब्बे पॉइंट के आसपास, ठीक है, इतनी हमको सेलिंग देखने को मिली थी। अब यहाँ पे हम एक और चीज़ समझ लेते हैं कि यहाँ पे अगर बैंकिंग सेक्टर की अगर हम बात करते हैं तो बैंकिंग आपका थोड़ा ज़्यादा गिरे थे। क्यों गिरे थे? क्योंकि देखिए आपको पता होगा कि अदानी के पास इस जगह देखिए जो आपका कर्जा था, यानी जो लेवरेज था वो ज़्यादा था, ठीक है, कर्जा आपका ज़्यादा था, लेवरेज ज़्यादा था। अब उस लेवरेज का जब पता चला तो वहाँ पे देखिए आपको सेलिंग देखने को मिली, ठीक है। अब यहाँ पे भी एक चीज़ समझने वाली है कि लेवरेज जब ज़्यादा था तो लेवरेज ज़्यादा होने के बाद भी बाद में अगर आप देखो तो पूरा जब मार्केट का वैल्यू निकाला गया, उस ग्रुप का वैल्यू निकाला गया, तो उस लेवरेज के हिसाब से वो कुछ भी ज़्यादा नहीं था। जैसे कि मान के चलिए, अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए इस जगह मान के चलिए कि आपकी 500 करोड़ की संपत्ति है, ठीक है, 500 करोड़ की संपत्ति पे आपने इस जगह हज़ार करोड़ ना, अपने 100 करोड़ का इस जगह क्या किया है, आपने कर्जा लिया है, ठीक है, 100 करोड़ का कर्जा लिया है। अब ये 100 करोड़ आपको ज़्यादा देखने को मिलेंगे कि रकम बहुत बड़ी है, रकम बहुत ज़्यादा बड़ी है 100 करोड़, लेकिन अब इस रकम को अगर आप ये देखोगे कि किसी के पास आपका 50 करोड़ की संपत्ति है या 50 करोड़ का मार्केट कैप है, उसको अगर आप देखो तो उसके लिए तो ये बड़ी है, ठीक है, बहुत बड़ी है, लेकिन जिसकी 500 करोड़ की है और उसका अगर आप देखो तो उसके लिए ना के बराबर है, ठीक है, क्योंकि अगर आप देखो तो उसको भी अगर निकाल के हम देखते हैं तो 400 करोड़ आपके बचते हैं। अब यहाँ पे अगर हम बात करें तो वही चीज़ों को देख के हमारी बैंकिंग सेक्टर में देखिए यहाँ पे सेलिंग देखने को मिली। अब यहाँ से एक चीज़ तो समझ में आती है कि जब भी ये रिसर्च फॉर्म जो है ये आपकी रिपोर्ट जब निकालती है तो उससे इम्पैक्ट तो पड़ता है बॉस, ठीक है, इम्पैक्ट तो थोड़ा बहुत पड़ता है, लेकिन उस इम्पैक्ट में क्या हमको पैनिक करना है, उस इम्पैक्ट में क्या हमारे जो स्टॉक है उस पर पैनिक करना है? नहीं। अगर आपका एक ऐसा पोर्टफोलियो है या आपका इस तरीके का पोर्टफोलियो है जिसमें आपके सेक्टर अलग हैं, जिसमें आपके ग्रुप अलग हैं, जिसमें आपके ऐसे स्टॉक हैं जो अच्छे फंडामेंटल हैं, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब देखिए इसमें दिक्कत किस किस को आ सकती है। सबसे पहले कुछ ऐसी कंपनियां जो भग चुकी हैं, पीएसयू हो चुकी हैं, ठीक है, या अगर मैं बात करूं कुछ ऐसी कंपनियां जो आपका देखिए मिड कैप है जो आपके भग चुके हैं, ठीक है। अब इसमें क्या हो सकता है कि कुछ ऐसे ग्रुप पे टारगेट कर सकता है जो इसने पहले भी किया था, ठीक है, एक ग्रुप पे टारगेट किया था और इस ग्रुप का देखिए पहले क्या था, अदानी ग्रुप था, ठीक है, अदानी ग्रुप पे टारगेट किया था, सेलिंग आया, अच्छा खासा सेलिंग आया, जो आपके दूसरे नंबर पे थे वो सीधे आपके 35 नंबर पे आ चुके थे, ठीक है, नेटवर्क में मैं आपसे बात कर रहा हूँ। अब ये चीज़ें हो सकती हैं, कितनी हो सकती हैं, क्योंकि अगर आप पहले देखोगे तो पहले के बाद देखिए सेबी ने भी बहुत सारे रूल निकाले थे, सेबी का भी कुछ गया था, ठीक है, उनका भी देखिए आपस में हुआ था और सेबी और हिंडनबर्ग का, ठीक है, वो भी हमारे सामने हुआ था। तो अब ये चीज़ें सामने हैं, ठीक है, ये चीज़ें सामने आ चुकी हैं, तो मुझे ऐसा नहीं लगता है कि आपका जो बहुत बड़ा कुछ सेलिंग होगा, क्योंकि अगर आप देखोगे तो पहले से कई चीज़ें चेंज हो चुकी है। और अभी भी देखिए यहाँ पे, अभी भी अगर मैं बात करूँ तो पहले जो चीज़ें हुआ था उसमें अगर हम सेलिंग की बात करें तो अब की बार अगर आप देखो तो अब की बार एक अच्छा खासा हमारे पास पैसा है, ठीक है, मार्केट में एक अच्छी ग्रोथ है। अगर आप पहले देखोगे तो जो चीज़ें देखिए पहले हुआ था, जैसे कि देखिए इंडेक्स आपके अमेरिका के काफ़ी बड़े गिरे थे, अच्छी खासी सेलिंग आई थी, एशिया मार्केट में अच्छी सेलिंग आई थी, ग्लोबल मार्केट में एक अच्छी सेलिंग आई थी, लेकिन उसके बाद भी इंडिया मार्केट गिरा था, ऐसा नहीं है नहीं गिरा। देखिए अगर आप 12% गिरोगे तो इंडिया मार्केट आपका 4% तो गिरेगा, 3% तो गिरेगा, लेकिन जो आप गिर रहे हो उतना नहीं गिरेगा, ठीक है। तो पैनिक तो होता है रिपोर्ट का, देखिए दिक्कत तो आती है, क्योंकि अगर देखिए हम पहले इंडस अदानी इंटरप्राइजेस की बात करें, इसमें 70% के आसपास की सेलिंग आई थी। फिर उसके बाद अगर हम बात करें तो अदानी पोर्ट, अदानी पोर्ट भी देखिए आपका वहाँ पे ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा था 909 के आसपास, उसमें भी देखिए 440 का लो देखने को मिला था। फिर उसके बाद अगर हम बात करें तो यहाँ पे देखिए जब आपका ऑलमोस्ट देखिए इस जगह जो रिपोर्ट आई थी, इस जगह कहीं पर रिपोर्ट आया था, ये मैं आपको दिखाना चाहूँगा, ये वाली जगह, ठीक है, 24 जनवरी 2023। उसके बाद इसमें भी सेलिंग आई थी, लेकिन फास्ट रिकवरी भी हमको देखने को मिली थी, ठीक है। तो ये छोटा सा अपडेट था, और आपका क्या कहना है, आपका क्या सोचना है, आप मुझे कमेंट के अंदर बता सकते हो, ठीक है। आपको दिक्कत कैसे हो सकती है, आपने क्या होल्ड किया है, ठीक है, किस तरीके के स्टॉक होल्ड किए हैं, और आपको किस ग्रुप के ऊपर क्या लगता है, आप मुझे कमेंट करके चल सकते हो। बाकी वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। हमारे Telegram चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।